जम्मू कश्मीर के पुलवामा जिले में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच शनिवार से जारी मुठभेड़ तीसरे आतंकवादी के मारे जाने के बाद खत्म हो गई। मुठभेड़ में शामिल तीसरा आतंकी त्राल तहसील के घने जंगल में एक गुफा में छिपकर बैठा था, जिसे सुरक्षा बलों ने मार गिराया। एक पुलिस अधिकारी ने बताया कि फिलहाल आतंकी की पहचान नहीं की जा सकी है। उन्होंने बताया है कि तीनों आतंकियों की बॉडी के पास से हथियार बरामद कर लिए गए हैं। पुलिस का मानना है कि तीनों आतंकी जैश ए मोहम्मद से संबंध हो सकते हैं। शनिवार तड़के पुलवामा जिले में आतंकवाद रोधी अभियान में दो आतंकवादी मारे गए थे, जबकि तीसरा गुफा में छिप गया था। पुलिस महानिदेशक एसपी वैद ने संवाददाताओं को बताया कि मारे गए आतंकवादियों के शव बरामद कर लिए गए हैं। वैद ने कहा, मरने वाले आतंकवादी विदेशियों जैसे लग रहे हैं और वे शायद जैश ए मोहम्मद गुट से जुड़े हैं। अभियान में पैरा कमांडो और हेलीकॉप्टर भी शामिल हुए। सुरक्षा बलों ने शनिवार तड़के अभियान शुरू किया था। अभियान में आतंकवाद रोधी राष्ट्रीय राइफल और विशेष अभियान समूह भी शामिल किया गया। और खबरों से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल।